अज हम बनाने जारे हैं वेज सेंडविच तो इसके लिए हमें पहले सेलेट काट लेना है और मयानिज हमें चाहिए और उसके लिए चाहिए सैजन चटनी तो मयानिज की आप जगें आप फ्रेश क्रीम भी यूज कर सकते हैं तो चलिए सबसे पहले आपने दो चम्मच एक ब्रेड पे मयानिज लगा लेनी है और दूसरी ब्रेड पे अपने सैजन चटनी अप्लाई कर लेनी है तो मयानिज का मैंने गार्लिक फ्लेवर ले रखा है आपको अपनी मर्जी से कुछ भी ले सकते हैं और उसके बाद आपने इसके उपर सैलेड रख देना है सैलेड में भी आप अपनी चोईस से कुछ भी सैलेड ले सकते हैं जो आपको पसंदो तो जो सीजनल आता हो आ ripe सेलेड रखे इसको एक मिनट के लिये सैंडविच मेकर में लखता है कोई गीब गटर नहीं लगाना है अगर आप इन सैंडविच को पोल्ड शैंडविच बनाना चाहते हैं तो तो आप इसको इसमें सैंडविच मेकर में नोफ रख आजीए सिम्पल इसको कटन कट करके और इसके उपर आप ट्रांस्पेरेट शीट अती है वो लपेट कर फ्रीज में रख दें तो वो कोल्ड सेंड्वीच आपके बन जाएंगे वो भी मैं वीडियो बनाऊंगी चलिए ही रडी हो गए हैं सर्व करने के लिए आप बताईए बनाईए खाईए और मुझे कमेंट बॉक्स में बताईए कैसा लगा आपको यह टेस्ट वीडियो देखने के लिए और लाइक करने के लिए थैंक्यू सो मच